Hey guys, hi, welcome to this session जहां हम सीखने वाले हैं कि भाई Lens Formula क्या होता है और magnification का फॉर्मूला क्या होता है फॉर लेंसेज, है ना। तो जचे रहेगा भाई, बहुत मजा आने वाला है। तो शुरू करते हैं सीधा सीधा without spending any time. Lens formula होता है one upon V minus one upon U is equal to one upon F, जहां पे F is the focal length, that is the distance between the optical centre and the focus, U is the object distance, distance between the optical centre and the object, और V is the image distance where image और ऑप्टिकल सेंटर के बीच का डिस्टेंस को हम वी कहते हैं, ठीक है। अब सर ये तो एकदम डेफिनेटली आपके मिरर फॉर्मूला से लग रहा है, हाँ, बस एक डिफरेंस है कि भाई Lens Formula में नेगेटिव होता है, पॉजिटिव नहीं, इसको याद रखिएगा। दूसरी बात सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको याद कैसे रखें सर, भूल जाओगे ना, कंफ्यूज हो जाओगे, मिरर फॉर्मूला के बदले Lens Formula यूज कर लोगे। तो सिंपल तरीके से आप याद रख सकते हो, जिसको हम कहते हैं एम पी एल एन, यानी कि मिरर पकड़कर लक्ष्य नाचा, ठीक है, मिरर पकड़कर लक्ष्य नाचा। तो भाई या तो मिरर पकड़कर लेंस नाचा, जो आप याद रख सकते हो, जिसमें कहता है एम का मतलब होता है मिरर, पी होता है पॉजिटिव, एल होता है लेंस और एन होता है नेगेटिव। तो ये एक, अ, निमोनिक है जिसके थ्रू आप याद रख सकते हो कि भाई कभी कंफ्यूजन ना आए कि मिरर फॉर्मूला कौन सा है, Lens Formula कौन सा है। अब आगे बढ़ते हैं to understand what is magnification. Magnification mirror की तरह ही सिंपल तरीके में is the ratio of height of the image upon height of the object, लेकिन वही बात है equal to V upon U है। मिरर के केस में माइनस वी अपॉन यू होता है, कंफ्यूज नहीं होएगा। तो यहां पर आप एक और फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हो एम एन एल पी, जो एक और शॉर्टकट ट्रिक है जिसको कहते हैं हम कि मुझे नॉटी लोग बहुत पसंद है, ठीक है, जहां पर mirror is negative and lens is positive. ये टेक्निक आप इस्तेमाल कर सकते हो to remember the magnification. Magnification significance बिल्कुल सेम रहता है यहाँ पे मिरर की तरह, एम नेगेटिव हुआ तो रियल होता है, एम पॉजिटिव हुआ तो वर्चुअल होता है। एम अगर इक्वल टू 1 है तो height of the image is equal to height of the object, जैसे जब ऑब्जेक्ट टू एफ वन पे होता है वो सिनेरियो होती है। एम अगर ग्रेटर देन 1 है that, that means it's an enlarged image, यानी कि वर्चुअल केस में एनलार्ज्ड इमेज बनाता है कॉन्वेक्स लेंस। जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है तो एनलार्ज्ड इमेज बनाता है, जब object F one two F one के बीच में होता है तब एनलार्ज्ड इमेज बनाता है। एम इज लेस देन 1 यानी कि इमेज डिमिनिश बन रही है, when the object is beyond two F one तब कॉन्वेक्स लेंस नेगेटिव एक डिमिनिश इमेज बनाता है। That's all for the concept of lenses. अगर आपको इसके ऊपर डिटेल वीडियो जाननी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ ही साथ पूरे फर्स्ट टर्म प्रिपरेशंस का 90 सेकंड्स का वीडियो का प्लेलिस्ट भी डिस्क्रिप्शन में चेकआउट जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। पीस।